दाविद इब्राहिम के साथ अनिल कपूर की ये ओल्ड पिक्चर कल सोशल मीडिया पर वाइरल हो गई इस पिक्चर को लेकर सोनम कपूर को जम कर ट्रोल किया गया इस ट्रोलिंग इंसिडेंट की शुरुआत तब हुई जब सोनम ने जामिया फाइरिंग इंसिडेंट पर कॉमेंट करते हुए इसे डिर्टी पॉलिटिक्स कहा और चोल्स स्टाटेट कॉलिंग हर डॉम, बिम्बल और हिपक्रिट यही नहीं, सोनम के डाद की एक ओल्ड पिक्चर को पोस्ट करके भी उन्हें निशाना बनाया गया इस पूरे इंसिडेंट की शुरुआत सोनम कपूर के इस ट्वीट से हुई जब उन्होंने लिखा सोनम के इस ट्वीट पर रप्लाइ करते हुए एक यूजर ने लिखा इस ट्वीट के रप्लाइ में सोनम ने तुरंथ जवाब देते हुए message पोस्ट किया लिकिन ये बात यही नहीं रुकी एक यूजर ने इंटरनाशनल टेररिस्ट दावद इब्राहिम के साथ अनिल कपूर की पिक्चर को पोस्ट करते हुए सोनम से कहा आप बहुत प्रकरता से अपनी आवाज उठाती है क्रिपया देश को बताएंगी के आतं की दावद के साथ आपके पिता की तस्वीर का संबन उनके कर्म से है या उनके धर्म से जिस पर सोनम ने अपने डाद अनिल कपूर को डिफेंट करते हुए लिखा साफ है सोनम ने इस इंसिदेंट की सच्चाई लोगों की सामने लाने की कोशिश की लेकिन ट्रोल्स यहीं नहीं रुके एक यूजर ने लिखा और इस यूजर को भी जवाब देते हुए सोनम ने लिखा बिकिस ही वस्पाउटिंग प्रोपगांड़ा उसिदे वर्ड हिंदू सी दर विडियो साफ है सोनम के इस अपिनियन को लेकर सोशल मीडिया पर हंगामा खडा हो गया है और प्रोपगांड़क नवाब देता प्रॉडियो फ्रीदे अई अई दूम झाल झाल झाल